Hello to all and welcome again. कोशिका चक्र और कोशिका विभाजन वाला टॉपिक हम लेते हैं और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस जो एग्जाम्पलर में दिए हैं वो करते हैं। अध्याय नंबर टेन है हमारा, क्वेश्चन नंबर फ़र्स्ट है, अर्धसूत्रण के फलस्वरूप युग्मक बनते हैं, गुणसूत्रों की संख्या कम हो जाती है, विभिन्नता आती है, उपयुक्त सभी। तो बिल्कुल अर्धसूत्रण के फलस्वरूप युग्मक भी बनते हैं, गुणसूत्रों की संख्या आधी रह जाती है और विभिन्नताएँ भी आती है। तो आपका आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा उपयुक्त सभी। मियोसिस की यहाँ पर बात हो रही है, अर्धसूत्रण का अर्थ होता है मियोसिस। क्वेश्चन नंबर टू के आगे हम बात करते हैं, अर्धसूत्री या अर्धसूत्री विभाजन की किस अवस्था पर युग्मकों का आनुवंशिक संगठन अंततः निर्धारित हो जाता है, यानी गैमेट्स का जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूशन जो निर्धारित होता है वो आपको बताना है मियोसिस के दौरान। तो मेटाफेज फ़र्स्ट में, एनाफेज सेकंड में, मध्यावस्था सेकंड में यानी मेटाफेज सेकंड में, या पश्चावस्था फ़र्स्ट में, या एनाफेज फ़र्स्ट में। तो बिल्कुल हमने देखा है कि एनाफेज फ़र्स्ट में जो है, जो क्रोमोसोम है वो विपरीत ध्रुव की तरफ जाना चालू कर देते हैं, आधे एक ध्रुव की तरफ चले जाते हैं, दूसरे आधे दूसरे ध्रुव की तरफ चले जाते हैं। तो जो जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूशन है वो यहीं पर निर्धारित हो जाता है। तो बिल्कुल यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा पश्चावस्था या एनाफेज प्रथम। पश्चावस्था फर्स्ट को हम एनाफेज वन भी बोलेंगे। जीवों में अर्धसूत्रण या अर्धसूत्री विभाजन किस दौरान होता है? लैंगिकता जनन के दौरान, कायिकता जनन के दौरान, लैंगिक और कायिक दोनों प्रकार के जनन के दौरान, उपयुक्त सभी। तो जो अर्धसूत्री विभाजन या मियोसिस है वो मुख्य रूप से सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का गुण है और ये आपका आंसर हो जाएगा लैंगिकता जनन के दौरान। अर्धसूत्री विभाजन की पश्चावस्था वन के दौरान समजात गुणसूत्र पृथक हो जाते हैं, असमजात गुणसूत्र पृथक हो जाते हैं, सह अर्धसूत्र पृथक हो जाते हैं, गैर सह अर्धसूत्र या नॉन क्रोमेटिड पृथक हो जाते हैं। तो बिल्कुल मियोसिस के पश्चावस्था फर्स्ट के दौरान जो होमोलोगस क्रोमोसोम है वो पृथक हो जाते हैं, लेकिन उनके सिस्टर क्रोमेटिड्स जो हैं वो जुड़े रहते हैं। तो बिल्कुल होमोलोगस क्रोमोसोम जो है वो आपस में पृथक हो जाते हैं एनाफेज फर्स्ट के दौरान। समसूत्रण सूत्री विभाजन की विशेषता है न्यूनकारी विभाजन। न्यूनकारी विभाजन हम मियोसिस फर्स्ट को बोलते हैं, बिल्कुल आप ये भी याद करते हुए चलेंगे। मियोसिस फर्स्ट को हम न्यूनकारी विभाजन बोलते हैं और सम डिवीजन हम समसूत्रण या सूत्री विभाजन को बोलते हैं। तो आपका आंसर यही हो जाएगा, बाकी के दोनों ऑप्शन रॉन्ग हो जाएंगे। मियोसिस फर्स्ट को हम न्यूनकारी बोलते हैं और मियोसिस जो सेकंड होता है उसको हम एज इक्वल एज समसूत्रण या सूत्री विभाजन या माइटोसिस बोलते हैं। तो मियोसिस सेकंड जो है वो इक्वेशनल डिवीजन हो जाएगा और मियोसिस फर्स्ट जो है वो न्यूनकारी विभाजन हो जाएगा। अर्धसूत्रण अर्धसूत्री विभाजन फर्स्ट का युगली बाइवेलेंट किससे बना होता है? तो दो अर्धसूत्र अर्ध गुणसूत्र और एक सूत्र के अंश से, दो अर्ध गुणसूत्र और दो सूत्र के अंश से, चार अर्ध गुणसूत्र और दो सूत्रों सूत्री के अंदरों से, या चार अर्ध गुणसूत्र और चार सूत्र के अंदर से। यानी फोर क्रोमेटिड्स और दो सेंट्रोमियर से, बिल्कुल फोर क्रोमेटिड्स और दो सेंट्रोमियर से बना हुआ होता है, क्योंकि वहाँ पर दो होमोलोगस क्रोमोसोम आपस में ज्वाइन होकर बाइवेलेंट बनाते हैं, टेट्राड का फॉर्मेशन करते हैं। तो यहाँ पर चार अर्धगुणसूत्र आ जाएँगे और दो सूत्र केंद्र या सेंट्रोमियर आ जाएँगे। आपका आंसर हो जाएगा यहाँ पर। जो कोशिकाएँ विभाजित नहीं हो रही है वह किस अवस्था में हो सकती है? G one, G two, G zero और एस। तो जी जीरो में हो सकती है। जी जीरो एक क्वेश्चंट शांत अवस्था होती है और हमारे शरीर में पाई जाने वाली हार्ट सेल्स और न्यूरॉन्स जो है वो विभाजन नहीं कर सकती है और वो अपने आप को विड्रॉ कर लेती है विभाजन से और इनएक्टिव स्टेज में चली जाती है, जिसे हम जी जीरो स्टेज या क्विशेंट फेज भी बोलते हैं। निम्न दी गई परिघटनाओं में से कौन सी परिघटना समसूत्रण या सूत्र विभाजन के दौरान नहीं दिखाई देती है? क्रोमेटिन का संघनन, तारक केंद्रों का विपरीत ध्रुवों की तरफ गति करना, ऐसे गुणसूत्रों का दिखाई देना जिनके दोनों अर्ध गुणसूत्र परस्पर सूत्र केंद्र पर जुड़े होते हैं, विनिमय या क्रॉसिंग ओवर। तो हमने देखा है कि विनिमय या क्रॉसिंग ओवर जो होता है जिसमें गुणसूत्रों के खंडों का आदान प्रदान होता है, डीएनए या जेनेटिक मटेरियल का आदान प्रदान होता है, तो ये मियोसिस की घटना है। और क्रॉसिंग ओवर जो है हमने देखा है पैकेटिन अवस्था में होता है, प्रोफेज वन की, मियोसिस वन की, प्रोफेज वन की पैकेटिन अवस्था में ये पाया जाता है। जबकि कियाज्मेटा का फॉर्मेशन जो होता है वो डिप्लोटीन में होता है, ये भी आप थोड़ा ध्यान रखेंगे। तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा विनिमय या क्रॉसिंग ओवर। अर्धसूत्रण अर्धसूत्री विभाजन के विषय में गलत कथन को आपको छांटना है मियोसिस के संबंध में। समजात गुणसूत्रों का युग्मित होना, चार अगुणित कोशिकाएं बन जाती है। अर्धसूत्री विभाजन के अंत में गुणसूत्रों की संख्या घटकर आधी रह जाती है। डीएनए प्रतिकृतियन के दो चक्र पूरे हो जाते हैं। तो अर्धसूत्रण के विषय में गलत कथन है, डीएनए प्रतिकृति या रेप्लिकेशन के दो चक्र पूरे नहीं होते हैं। बाकी सारी चीज़ें अर्धसूत्रण के लिए सही है। जीवन प्रावस्था के बारे में सही कथन आपको चुनना है। कोशिका उपापचय दृष्टि से निष्क्रिय हो जाती है, सही नहीं है, गलत है। उपापचय दृष्टि से सक्रिय रहती है। कोशिका के डीएनए का प्रतिकृति नहीं होता है, बिल्कुल ये वाला सही है। या संश्लेषण की प्रावस्था ये गलत है। कोशिका की वृद्धि रुक जाती है, ये भी गलत है, क्योंकि वृद्धि होती रहती है। तो आपका आंसर हो जाएगा जो सही कथन है, कोशिका के डीएनए का प्रतिकृतियन या रेप्लिकेशन नहीं होता है, क्योंकि वो एस फेज में होता है, सिंथेटिक या संश्लेषण फेज में पाया जाता है। जीवन फेज के गुण हैं कि ये मेटाबॉलिकली एक्टिव पाई जाएगी सेल, इस समय वृद्धि पाई जाएगी, प्रोटीन का संश्लेषण भी यहाँ पर होता है। तो डियर स्टूडेंट्स, ये हमने टेन प्रश्न जो है वो सेल साइकिल और सेल डिवीजन से किए हैं, आप अच्छे से इन्हें प्रैक्टिस कर लें। नेक्स्ट हमारा लेसन है लेसन नंबर इलेवन, पौधों में परिवहन, और इसके भी हम क्वेश्चन वन बाय वन देख लेते हैं। निम्नलिखित में कौन सा कथन उत्क्रम परासरण पर लागू नहीं होगा, यानी रिवर्स ऑस्मोसिस पर लागू नहीं होता है। इसका प्रयोग जल शोधन के लिए किया जाता है, बिल्कुल सही है। रिवर्स ऑस्मोसिस जो आरओ वगैरह सिस्टम होते हैं, आरओ रिवर्स ऑस्मोसिस पर ही आधारित है, जिससे पानी को साफ किया जाता है। इस तकनीकी में तंत्र पर परासरण दाब की अपेक्षा अधिक दाब प्रयुक्त होता है, बिल्कुल सही है। यह एक निष्क्रिय प्रक्रिया, बिल्कुल सही है। ये एक सक्रिय प्रक्रिया है, तो बिल्कुल ये सक्रिय प्रक्रिया नहीं होती है, क्योंकि यहाँ पे एटीपी का यूज़ नहीं किया जाता है और रिवर्स ऑस्मोसिस जो है दाब की वजह से होती है, लो से हाई कंसंट्रेशन की तरफ होता है।
निम्नलिखित में से कौन वाष्पोत्सर्जन को प्रत्यक्ष रूप से प्रभावित नहीं करता है? तो प्रत्यक्ष रूप से प्रभावित नहीं करता है, ताप बिल्कुल करता है, प्रकाश करेगा, वायु की गति भी करेगी, पत्तियों का क्लोरोफिल का अंश जो है वो प्रत्यक्ष रूप से प्रभावित नहीं करेगा। ताप बढ़ने के साथ साथ ट्रांसपिरेशन बढ़ जाएगा, वायु की गति के साथ ट्रांसपिरेशन बढ़ेगा और प्रकाश का भी बिल्कुल यही रोल होगा। पत्ती की निचली सतह पर रंध्रों की संख्या अधिक होती है, ऐसी पत्ती को हम पृष्ठधारी पत्ती, समद्विपार्श्विक पत्ती एवं भी दोनों या उपयुक्त में से कोई नहीं, बिल्कुल डॉर्सीवेंट्रल लीफ हम बोलते हैं, जो कि डाइकोट्स प्लांट में पाई जाती है और जिसमें निचली सतह पर रंध्र ज़्यादा पाए जाते हैं, बिल्कुल आप ध्यान देंगे। और आइसोबाइलेटरल जो लीव्स है वो एक बीज पत्री में मोनोकोट में पाई जाती है और दोनों ही सतहों पर बराबर रंध्रों की संख्या इस पर होती है, इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड होते हैं स्टोमेटा समद्विपार्श्विक पत्ती में। शर्करा किस रूप में फ्लोएम द्वारा ले जाई जाती है? तो फ्लोएम लोडिंग जो होती है वो सुक्रोज के रूप में होती है। आप डायरेक्ट आंसर लगाएंगे सुक्रोज। सुक्रोज एक निष्क्रिय शर्करा है क्योंकि ये दो ग्लूकोज अणु से मिलकर बनी हुई होती है और यहाँ पर कोई सक्रिय समूह नहीं मिलता है, तो सुक्रोज जो है वो निष्क्रिय शर्करा होती है, इसलिए इसका प्रयोग फ्लोएम द्वारा फूड के रूप में ले जाने में किया जाता है। बाकी ग्लूकोज जो है उसमें सक्रिय रिड्यूसिंग एंड पाया जाता है। फ्रक्टोज को हम फ्रूट शुगर भी बोलते हैं, इसमें भी होता है, और राइबोज जो है न्यूक्लिक एसिड में मिलती है। तो बिल्कुल सुक्रोज की फॉर्म में ही यहाँ पर फ्लोएम द्वारा शर्करा ट्रांसफ़र की जाएगी। बिंदु स्राव की प्रक्रिया संपन्न होती है गटेशन, जब मूल दाब उच्च और वाष्पोत्सर्जन की दर कम हो, जब मूल दाब कम हो वाष्पोत्सर्जन की दर उच्च हो, जब मूल दाब वाष्पोत्सर्जन की दर बराबर हो, जब मूल दाब और वाष्पोत्सर्जन की दर दोनों उच्च हो, तो बिल्कुल जब मूल दाब और उच्च हो और वाष्पोत्सर्जन की दर कम हो तब गटेशन पाया जाएगा, बिंदु स्राव पाया जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा एक उदाहरण अंतःशोषण का है? इम्बिबिशन का उदाहरण आपको बताना है। मूल रोम द्वारा जल का उद्ग्रहण, रंध्र के द्वारा गैसों का आदान प्रदान, बीजों का फूलना जब उन्हें मृदा में रखा जाता है, रंध्रों का खुलना, तो बिल्कुल बीजों का फूलना। जो इम्बिबिशन होता है या अंतःशोषण होता है एक प्रकार का डिफ्यूजन है जिसके अंदर कोई सॉलिड सब्सटेंस जो है वो पानी को अवशोषित करके स्वेल हो जाता है, तो इसे हम इम्बिबिशन बोलेंगे। तो बीज का फूलना भी इसका एग्जाम्पल है। जब पादप जीर्णता से गुजरता है तब पोषक हो जाते हैं, तो काफ़ी अच्छा प्रश्न है ये, आया हुआ भी है प्रश्न। निर्यातित हो जाते हैं, प्रत्याहृत हो जाते हैं, स्थानांतरित हो जाते हैं, उपयुक्त से कोई नहीं। तो यहाँ पर आप आंसर लगा लेंगे, जब पादप सिनेसेंस में जाता है या जीर्णता से गुजरता है तो जो पोषक है वो ट्रांसलोकेटेड हो जाते हैं, या आप देखेंगे कि विड्रॉ भी आप बोल सकते हैं कि वो विड्रॉ हो जाते हैं, ट्रांसलोकेटेड हो जाते हैं, प्रत्याहृत हो जाते हैं। शुद्ध जल का जल विभव मानक ताप पर किसके बराबर होता है? तो शुद्ध जल का जल विभव शून्य होता है और ये मैक्सिमम होता है, आप ये भी ध्यान देंगे। बिल्कुल जीरो जो है वो मैक्सिमम वाटर पोटेंशियल है। सही विकल्प का चयन करें। कवक मूल कवकों तथा मूल तंत्र के मध्य एक प्रकार का सहजीवी संबंध है जो सहायक होता है जव के अवशोषण में, बिल्कुल माइक्रोराइजा यहाँ पर है, खनिज के पोषण में, सहजीवी साहचर्य में और सभी में। तो बिल्कुल आप देखेंगे यहाँ पर केवल ए है, बी है, ए व बी दोनों है, बी एस सी दोनों, तो बिल्कुल ए व बी दोनों आपका आंसर हो जाएगा सही, जल के अवशोषण में भी और खनिज के पोषण में भी। दिए गए चित्र के आधार पर निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? चित्र आप देख लीजिए, विलेय के अणु, जल, अर्धपारगम्य झिल्ली, बिल्कुल यहाँ पर परासरण होगा। तो कक्ष एस से बी की ओर विलायक के अणु गति करेंगे, बिल्कुल करेंगे सब। तो आपका आंसर, ये तो आंसर नहीं लगा रहा हूँ मैं, ये कथन सही है। पैदाब है जब यह कक्ष, थोड़ा अपन इसको साइड में कर लेते हैं। पैदाब है जब यह कक्ष ब पर लागू किया जाता है तो ऐसे ब की ओर जाने वाले विलायक का प्रवाह रुक जाता है, इसी को हम परासरणी विभव कहते हैं। तो ये गलत है। इस प्रक्रिया के चालू होने के लिए अर्धपारगम्य झिल्ली की आवश्यक होती है, बिल्कुल होती है। परासरण की दर व दिशा दोनों दाब प्रवणता तथा सांद्रता प्रवणता पर निर्भर करते हैं। तो ये सही है, ये भी सही है, ये भी सही है। तो बच गया आपका बी वाला ऑप्शन, और इसने पूछा है कि कौन सा कथन सही नहीं है, तो आपका आंसर यहाँ पर हो जाएगा बी। आंसर आप लगा लेंगे बी। निम्नलिखित का मिलान कीजिए। तो डियर स्टूडेंट्स, ये प्रश्न थोड़ा सा यहाँ पर गड़बड़ है, इस प्रश्न को हम इंग्लिश वर्जन से करते हैं। तो इंग्लिश वर्जन में है match the following and choose the correct leaves, आपको यहाँ पे करना है। तो आप देखेंगे लीव्स में यहाँ से कौन सा कॉलम मैच होगा, कॉलम सेकंड में। तो लीव्स जो है वो ट्रांसपिरेशन का काम करती है, ट्रांसपिरेशन आप लगा लेंगे ए में सेकंड। सीड जो है वो इम्बिबिशन करते हैं, तो ये आ जाएगा बी में फोर्थ। रूट्स जो है वो एब्जॉर्प्शन का काम करती है। एस्पिरिन जो है वो एंटी ट्रांसपेरेंट है, और प्लाज्मोलाइज्ड सेल या जीवद्रव कुंचित कोशिका नेगेटिव ऑस्मोटिक प्रेशर पोटेंशियल रखती है। तो आपका आंसर यहाँ पर हो जाएगा ए। तो डियर स्टूडेंट्स, ये क्वेश्चन आप यहाँ से करना, इलेवंथ वाला क्वेश्चन वहाँ पर थोड़ा गड़बड़ है हिंदी माध्यम। हिंदी वर्जन में ऑप्शंस कॉलम ए और कॉलम टू को पूरा नहीं किया गया है, थोड़ा गड़बड़ है क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की हम बात करते हैं, जो लास्ट प्रश्न है हमारा, और काफ़ी अच्छा प्रश्न है। यहाँ से भी बहुत सारे प्रश्न पूछे जा सकते हैं, बहुत सारे प्रश्न, पांच प्रश्न बन सकते हैं। विषम जोड़ों का चयन करना है। अमाइलोप्लास्ट प्रोटीन कणिकाओं का संग्रहण, अमाइलोप्लास्ट में स्टार्च कणों का संग्रहण होता है, तो पहला ही आपका विषम जोड़ा हो जाएगा, तो आपका आंसर ए हो जाएगा। इलायोप्लास्ट तेल और वसा का संग्रहण करता है, बिल्कुल सही है। इलायोप्लास्ट आप याद रखेंगे। क्लोरोप्लास्ट क्लोरोफिल वर्णक पाए जाते हैं। क्रोमोप्लास्ट में क्लोरोफिल के अतिरिक्त अन्य रंगीन वर्णक होते हैं, और ल्यूकोप्लास्ट में रंगहीन वर्णक होते हैं। तो बिल्कुल ये सारे नाम आप लोगों को याद करने हैं। अमाइलोप्लास्ट में स्टार्च का संग्रहण होता है, न कि प्रोटीन का होता है। तो बिल्कुल, तो डियर स्टूडेंट्स, ये कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न हमने यहाँ से प्रैक्टिस किए हैं एज ए रिवीजन आप लोगों के लिए। ये जो श्रृंखला है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस एग्जाम्पलर की काफ़ी इंपॉर्टेंट सिद्ध होगी। आगे हम और भी लेसन्स करेंगे। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।